गूड मॉर्निंग स्टुडेंट्स मैं सुमन यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत करती हूँ इस वीडियो में हम सिंदु गाटि सभ्यता का पतन के कारण के बारे में पढ़ेंगे तो देखेगा सिंदु गाटि सभ्यता के जो पतन के कारण है उनके ब यहाँ पर हमने कई फ्यमस विद्वानों के मतों के बारे में आपको यहाँ बताने की कोशिस करी है तो देखेगा नदी की सुसकता के कारण सिंदु गाटि सभ्यता के पतन के कारणों में एक है नदी की सुसकता के कारण तो उसके इस मत के संस्तापक है सूद और अगरवाल फिर ए इस्तिर नदी तंतर तो इनके हैं लैंब्रिक जलवायू परिवर्तन आरेल स्टिन एउन ए एन घोस प्राकर्तिक आपद्दा के यू आर केनेडी बुखंप रेइक्स पारिस्तितिक संतुलन फेर सर्विस आर्यों का आकर्मन आर मार्टिमर वहिलर बाहिये आकर्मन गा देखेगा हमने यहां पर आपको कई विद्वानों के बारे में बताया जिन्होंने सिंदु घाटे सब्वेता के पतन के कारणों के बारे में अपने अपने मत दिये हैं इसी परकार हम अन्य कारणों के बारे में भी जानेंगे तो देखेगा सिंदु घाटे सब्वेता का का सब्सक्राइब करें इसके पतन के कारणों में अनेक विद्वानों दवारा अनेक भिन भिन मत दिये हैं तो जैसे कि कौन-कौन से मत दिये हैं विद्वानों ने तो एक सी धान तो ये कहता है कि इंडो-उरोपियन जनजातियों जैसे आरियों ने सिंदु घटी सब्वेता पर आकर्मन कर दिया था इसमें सिंदु घटी सब्वेता के लोगां वो हार गए थे कई विद्वान कहते हैं कि जलवायू परिवर्तन के कारण कई कहते हैं कि नदियों ने अपना मार्क परिवर्तन कर लिया था बाड के कारण आरियों के आकर्मन के कारण बुखम के कारण समाजिक धाचे में विखराव के कारण क्यावा सिंदु घाटी सब्वेता का पतन हुआ था अब देखेगा यह आप पर मैं थोड़ा आपको डिटेल से बताऊंगी इसके बारे में तो 1500 इसा पूरवा या 1750 इसा पूरवा तक आते आते सिंदु घाटी सब्वेता का पतन हो ग सिंदु घाटी सब्वेता का पतन है अपना आधार बताया है बनाया है रिक वेत में बी इंदर के लिए पूरंदर सब्द का प्रियोग किया गया है उसे भी ऐसा ही लगता है कि बही जो दुर्ग ठे उन पर इंदर ने क्या करा जीत हासिल कर ली थी जिसके कारण इंदर को क्या कहा गया पूरंदर इसे भी हम पता लगा सकते हैं कि और जो आर्ये लोग स्ञंक्रामक बीमारी होगी होगी जिसके कारण यहां के लोगों का पतन हो गया था जैसे की मोहंजोद्रो में प्राप्त नर्कंक्यालों के प्रीक्स First के बाद ऐसा अनुमाल लगया गया कि यहां के लोग मलेरिया आदी किसी संक्रामक बिमारी के कारण खतम हो गए थे ये कोन कह रहा है यू आर केनेडी इसी परकार जलवायू परिवर्तन के कारण तो जलवायू परिवर्तन को पतन का कारण बताने वाले विद्वान को है स्ताइन, एएण घोस एंड स्ट्रेन इसी परकार परशासनिक सित्र्ता के कारण सर जोन मार्सल फिर देखेगा प्राकर्तिक आपद्दा के कारण सर जोन मार्सल, मैके, एस, आर राव ये बोलते हैं कि प्राकर्तिक अपद्दा के कारण है सिंदु घड़े सब्वेता का पतन हुआ भूत आत्विक परिवर्तन के कारण है तो भूत आत्विक परिवर्तन के कारण पतन का कारण कौन बताता है भूत आत्विक परिवर्तन को MR सहनी इसी परकार जल प्लावन के कारण वो है M.R. सहनी घगर के बहामें परिवर्तन के कारण G.F. हेल्स पारिस्तिति के S. अंतुलन, वनों की कटाई, संसादनों की कमी ये सब कारण पतन के कारण कोन बता रहा है? फेयर सर्विस अब देखेगा इसी परकार विहिलर ने अपनी किताब प्राचीन भारत तो विहिलर की किताब का नाम है प्राचीन भारत है इसमें विहिलर ने उले किया है कि सिंदो गाटे सब्वेता का पतन बड़े पैमाने पर जलवायू परिवर्तन आर्थिक और राजने तिक बदलाओं के कारण हुआ था तो यहाँ पर हमने इतने सारे विद्वानों के मतों के बारे में पड़ा है इनमें से एक आदा मत आपको पक्का परिक्षा में पूछा ही पूछा जाता है और इसमें भी सबसे जो महत्तोपुण है पतन का कारण वह बाड़ था और इसमें राव, मार्सलोर, मैके थे तो आपको धान से इसको पढ़ना है, धान में रखना है तो देखें स्टूडेंट्स हम कह सकते हैं कि अदिक्तर विद्वानों का मत है कि इस सब्वेता का पतन बाड़ के परिकोप के कारण ही हुआ वह से देखें तो सिंदू सब्वेता का विकास नदी घाटी छेतर में ही हुआ था, तो इस छेतर में बाड़ का आना स्भाविक था, बाड़ के कारण बाड़ के कारण जो पतन है वो कारण हमें तर्क संगत भी लगता है लेकिन फिर भी कई विद्वान ऐसे हैं जो बाड कोई पतन का कारण नमान के अन्य कारण जैसे की आग लग जाना क्योंकि सिंदु हट सब्वेता के जितने भी मकान जदातर मकान हैं वो लकडियों से बने होएं तो ऐसा भी अनुमान लगया गया कई विद्वान द्वारा कि आग लग गई होगी और उससे सारे लोग एक जगए जल गए होंगे महामारी और कोई भी बहारी आकर्मन अधिको भी लोग क्या हैं पतन का करण बानते हैं जो सबसे महतोपुन पतन का करणा हुए या तो प्राकर्तिक आपद्दा या फिर बाड है इनको आपको द्धान से देखना है तो हमारे वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही सिंदु घटिसर ब्यतर से संबन्दी जानकरी प्राप्त करने के लिए आप हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज को सबस्क्राइब करें धन्यवाद